की बात आएगी, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन अपने सिर्फ लिविंग्स में ही मिलता है, नॉन लिविंग में कौन से नहीं रहता, नॉन। हेलो एवरीवन, मैं राम और बॉटनी की सीरीज में आपका फिर से स्वागत है। Horizon Academy का चैनल आपको फिर से अपने आप से कनेक्ट होने के लिए ऑफर कर रहा है। आप यहाँ से कनेक्ट होइए और अपना लाभ उठाइए। देखिए यहाँ पर जो हम डिस्कस कर रहे थे the living world, उसमें ये ध्यान रखने की बात थी कि हमने सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन को पढ़ने की बात की थी। तो देखो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन का मतलब है, आप एक बात बताओ, हक्सले नाम का एक साइंटिस्ट था, उसने ये कहा था कि मेटाबॉलिज्म तभी हो सकती है जब उसको एक इन्वायरमेंट मिले। ये वो इन्वायरमेंट है जिसमें मेटाबॉलिज्म हो सकती है। अब आप खुद से कहोगे सर ऐसा इन्वायरमेंट तो सिर्फ एक प्रोटोप्लाज्म या साइटोप्लाज्म ही हो सकता है। मैं कहूँगा बिल्कुल सही कह रहे हो, क्योंकि ये बिल्कुल सही बात है, बिना प्रोटोप्लाज्म के, बिना साइटोप्लाज्म के कोई बायोकेमिकल रिएक्शन हो ही नहीं सकती है, क्योंकि उसको एक इन्वायरमेंट चाहिए होता है, एक्वेटिक मीडियम चाहिए होता है उसको। तो उस एक्वेटिक मीडियम में जितनी भी बायोकेमिकल रिएक्शंस होती हैं उनको हम मेटाबॉलिज्म्स कहते हैं। लेकिन वो मेटाबॉलिज्म किसमें होंगी? जैसे कि आपने बताया कि वो एक साइटोप्लाज्म में होंगी, लेकिन साइटोप्लाज्म कोई ऐसा नहीं है कि अपने आप में कहीं घूमसा हुआ हो। साइटोप्लाज्म जनरली सेल मेम्ब्रेन से बाउंडेड होता है। तो अगर सेल मेम्ब्रेन प्रेजेंट है और उसके अंदर साइटोप्लाज्म है तो ये एक ऑर्गेनाइजेशन होता है, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन। और इस सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन का सबसे कमाल यही चीज है कि बाहर के एनवायरनमेंट से किसी भी चीज को अंदर के एनवायरनमेंट से अलग कर देती है। और ये अंदर का एनवायरनमेंट ही जो होता है, सेल के अंदर का जो एनवायरनमेंट होता है, प्रोटोप्लाज्म का जो एनवायरनमेंट होता है ना, वही जो ऑर्गेनाइजेशन है, वही जो एनवायरनमेंट है, वही जो एनवायरनमेंट चाहिए होता है किसको, मेटाबॉलिज्म के लिए। इसलिए जब जब भी मेटाबॉलिज्म की बात आएगी, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन अपने आप में बहुत ही जरूरी चीज हो जाएगी, नीडेड रिक्वायरमेंट हो जाएगी यहाँ पे। तो इसीलिए बोला गया है organisms are made up of one और मोर सेल्स। ऑर्गेनिज्म एक या एक से ज्यादा सेल्स से मिलकर बने होते हैं। It is the defining feature of the living organism. और जो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होता है वो एक डिफाइनिंग फीचर है, मतलब बिना सेल के कोई भी लिविंग स्ट्रक्चर नहीं हो सकती, और यही बात इसको डिफाइन करती है। मैंने कहा था डिफाइनिंग फीचर में क्या करते हैं, दो कंडीशन होती हैं, defining feature found in all livings और ओनली इन लिविंग्स। ये दो कंडीशंस में से कोई भी कंडीशन लगा दो, एटलीस्ट वहां पे फुलफिल होनी चाहिए, तो डिफाइनिंग प्रॉपर्टी हो जाती है। तो cellular organisation is also a defining property. फिर इसके बाद में हम बात कर रहे थे कि कॉन्शियसनेस। कॉन्शियसनेस अपने आप में एक बहुत कमाल की चीज है। जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये बहुत सारे प्लांट्स ग्रो हो रहे हैं, लेकिन सनलाइट की डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं। इसको बोलते हैं phototropism. Movement of the plant towards the sunlight is called phototropism. और ये फोटोट्रोपिज्म की मैकेनिज्म सेंसिटिविटी की वजह से हो रही है। तो ये प्लांट जो है ये इस एनवायरनमेंट को या सनलाइट को सेंस करता है और उसे रिस्पॉन्ड भी करता है एट ए टाइम, है ना। तो सेंस एंड रिस्पॉन्ड को ही हम क्या कहते हैं, कॉन्शियसनेस कहते हैं। तो सेंस एंड रिस्पॉन्स दोनों को हम मिला के कॉन्शियसनेस कहते हैं। तो इसमें सेंस एंड रिस्पॉन्ड ये दोनों चीजें यहाँ पे शामिल होती हैं। आप देखो कि एक छुई मुई का पौधा जिसको हम टच मी नॉट कहते हैं, टच मी नॉट, तो ये जो टच मी नॉट प्लांट है इसको अगर आप छुओगे तो ये क्या करने लग जाएगा, फेडअप हो जाएगा, झुलस जाएगा, सिकुड़ जाएगा, है ना। And that is also sensitivity and responding, ये प्लांट रिस्पॉन्ड कर रहा है। सिमिलरली आपने देखा कि एक बंदर जो है अचानक से उसे एक शीशा मिल गया जो कि एक नॉन लिविंग थिंग है, तो हर एक ऑर्गेनिज्म किसी ना किसी चीज़ को, चाहे वो नॉन लिविंग हो या लिविंग हो, उसको सेंस करता है। जैसे सनलाइट नॉन लिविंग है, ये शीशा मिरर एक नॉन लिविंग है। तो यहाँ देखने में आता है कि सारे ऑर्गेनिज्म के पास अपनी एबिलिटी होती है किसके सेंस करने की एंड रिस्पॉन्स करने की। और रिस्पॉन्स किसे करता है, किसी स्टिमुली को। जैसे यहाँ पे एक मक्खी है और आप देख रहे हो कि ये वीनस फ्लाई ट्रैप का जो ये प्लांट है ये अपनी इंसेक्टिवोरस लीफ की हेल्प से इस इंसेक्ट को खा जाएगा। और ये इसे पता कैसे चलता है कि उसकी लीफ पे कोई इंसेक्ट आ गया है, वो सेंसिटिविटी की वजह से, सेंस की वजह से पता चलता है और फिर उसे रिस्पॉन्स में खा लेता है। ये रिस्पॉन्स में उसकी तरफ मुड़ जाता है और ये रिस्पॉन्स में ये बंदर अपना मुंह उसमें देखने लग जाता है। तो ऐसी बहुत सारी बातें हैं जिसमें एक ऑर्गेनिज्म सेंस एंड रिस्पॉन्स करता है। इस प्रोसेस को हम कॉन्शियसनेस कहते हैं। कॉन्शियसनेस भी जो होता है हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में होता है, इसलिए, और ये कॉन्शियसनेस सिर्फ लिविंग्स में ही मिलता है, नॉन लिविंग में कॉन्शियसनेस नहीं होता है। ये दोनों कंडीशन फुलफिल हो गई, इसलिए consciousness is also defining property, है ना। तो देखो ये मेटाबॉलिज्म, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन, कॉन्शियसनेस, ये तीनों की तीनों कैसी हैं, डिफाइनिंग फीचर्स हैं। कैसे फीचर्स हैं, डिफाइनिंग फीचर्स होते हैं। तो यहीं पे बात हो गई। अच्छा, रिस्पॉन्स जो भी चीज जो ट्रिगर होता है, जैसे इसके, इस छुई मुई के पौधे के लिए जो ये उंगली है ना, ये ट्रिगर का काम कर रही है, या यहाँ पे इस प्लांट्स के लिए ना, यहाँ पे सनलाइट जो होती है वो ट्रिगर का काम कर रही है। Any trigger because of what anything is going to respond, है ना, जिसके कारण से कोई रिस्पॉन्स जनरेट हो रहा है, वो चीज स्टिमुली कहलाती है। स्टिमुली मतलब any trigger which is causing living organism to sense and response. जो भी चीज की वजह से लिविंग ऑर्गेनिज्म रिस्पॉन्स कर रहे होते हैं उसको हम स्टिमुली कहते हैं। तो वही चीज है, स्टिमुली लाइट हो सकती है, वाटर हो सकती है, टेम्परेचर हो सकती है, या कोई अदर ऑर्गेनिज्म भी हो सकता है। इसका मतलब है कि वो फिजिकल, केमिकल या बायोलॉजिकल कैसी भी हो सकती है। तो स्टिमुली हमेशा फिजिकल, केमिकल या बायोकेमिकल या बायोलॉजिकल हो सकती है। अब आगे हम देखते हैं कि कॉन्शियसनेस में एक और बात होती है, अवेयर ऑफ देयर सराउंडिंग। अपने चारों तरफ सराउंडिंग को लेके सारे ऑर्गेनिज्म अवेयर होते हैं और ये एक डिफाइनिंग प्रॉपर्टी है, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म इसमें परफॉर्म करते हैं। ह्यूमन एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो सिर्फ सेल्फ कॉन्शियसनेस है, सारे के सारे ऑर्गेनिज्म अपने आप में कॉन्शियस है, लेकिन ह्यूमन खुद को देखो, ये ह्यूमन क्या करने लग रहा है, आप देखो इसमें थोड़ा सा हाइपोथेटिकली चीजें दिखाई जा रही हैं कि एक अपने आप को ही समझने का काम कर रहा है, ये ह्यूमन अपने आप को ही समझने का काम कर रहा है। हम जब खुद के बारे में कुछ जानना चाहते हैं उसको सेल्फ कॉन्शियसनेस कहते हैं। भाई हमारा लीवर कैसे काम करता है, किडनी कैसे काम करती है, हमारी किडनी में ऐसी क्या प्रॉब्लम है, डिजीज को सर्च करना और उसका इलाज करना, ये एक सेल्फ कॉन्शियसनेस है। या हमारा मन कितना प्रसन्न रहता है, हम मेडिटेशन करते हैं क्या, हम एक्सरसाइज करते हैं क्या, ऐसी चीजें सिर्फ ह्यूमन ही सोच सकता है। कोई एनिमल एक्सरसाइज करने के बारे में नहीं सोचता, कोई एनिमल अपने बारे में मेडिटेशन करना नहीं जानता, क्योंकि उसके अंदर सेल्फ कॉन्शियसनेस नहीं होती है। यही बात है कि ह्यूमन एक ऐसा एनिमल है इस पूरी दुनिया में जिसके पास सेल्फ कॉन्शियसनेस की प्रॉपर्टी है। तो ठीक है, आगे बढ़ते हुए हम अब देखते हैं कि यहाँ पे एक चीज आ रही है बच्चों की सेल्फ कॉन्शियसनेस। तो आप कहोगे कि सेल्फ कॉन्शियसनेस तो भैया ह्यूमन में होती है, बिल्कुल सही बात है। पेशेंट इन कोमा, कोमा का पेशेंट कैसा होता है, लिविंग होता है, बट क्या होता है, नॉन कॉन्शियस होता है, मतलब उसको कुछ भी पता नहीं रहता, कुछ भी पता नहीं रहता, नॉन कॉन्शियस होता है। तो ह्यूमन जो होता है कोमा में, कोमा में जो भी पेशेंट होता है वो लिविंग होता है बट नॉन कॉन्शियस होता है। ब्रेन डेड ह्यूमन क्या होता है, वो डेड होता है, मतलब नॉन लिविंग होता है। तो ब्रेन डेड ह्यूमन क्या होता है, नॉन लिविंग होता है। ये ध्यान रखना है आपको, इसके बेस पे क्वेश्चंस आते हैं, प्रॉब्लम करेंगे आपको। स्टिमुली क्या हो सकती है, स्टिमुली एनी ट्रिगर, कोई भी ट्रिगर हो सकता है, एनी ट्रिगर, कुछ भी ट्रिगर हो सकता है जो क्या कर सकता है, any trigger can be physical, है ना, ये एक फिजिकल हो सकता है या केमिकल हो सकता है, है ना, बायोलॉजिकल हो सकता है। तो कोई भी स्टिमुली कैसी हो सकती है, फिजिकल, केमिकल या बायोलॉजिकल, कैसी भी हो सकती है। फोटो पीरियड क्या होता है, फोटो पीरियड का मतलब होता है duration of sunlight given to the earth and received by the plants. Plants जितनी भी सनलाइट की इंटेंसिटी को, ड्यूरेशन को एक्सेप्ट करते हैं उसको फोटो पीरियड कहते हैं। हर एक प्लांट अपने डिफरेंट डिफरेंट फोटो पीरियड के अकॉर्डिंगली सनलाइट को रिस्पॉन्स करता है। जैसे इसमें लिखा हुआ है plant respond photo period seasonally. आपने देखा होगा भैया सर्दियों के दिनों में कुछ स्पेशल टाइप के प्लांट्स ग्रो होते हैं और जो गर्मियों के दिनों में कुछ दूसरे टाइप के प्लांट्स ग्रो होते हैं। तो ये बात तय करती है कि हमारा फोटो पीरियड जो होता है प्लांट्स के लिए काफी अलग तरीके से सीजनली। तो आप सीजनल वेरिएशन भी देखते हो प्लांट्स में। पहले प्लांट ग्रो होता है, फूड को स्टोर करता है, फिर फ्लावरिंग आती है, फिर उसमें फ्रूट्स आते हैं। तो ये चीजें क्या हैं, वो उसको क्या कर रही हैं, फोटो पीरियड के रिस्पॉन्स में प्लांट क्या कर रहा है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से रिस्पॉन्स कर रहा है, है ना। तो ये फोटो पीरियड आप PGD plant growth development topic में पढ़ते हो, जिसमें ये होता है कि कोई भी प्लांट बड़े लंबे ड्यूरेशन की सनलाइट चाहता है और ये लंबे ड्यूरेशन की सनलाइट को चाहने वाले प्लांट्स को हम लॉन्ग डे प्लांट कहते हैं। क्या कहते हैं, लॉन्ग डे प्लांट कहते हैं। और ऐसे प्लांट समर में, मतलब गर्मियों में ही क्या करते हैं, ग्रो करते हैं। इसलिए आपने इनको समर सीजन क्रॉप्स कहते हैं, कहते हैं आप इसको समर सीजन क्रॉप्स कहते हैं। विंटर जो होता है उसमें दिन छोटा होता है तो फोटो पीरियड छोटा होता है, और छोटे फोटो पीरियड में शॉर्ट डे प्लांट्स ग्रो होते हैं। अच्छा, कुछ प्लांट्स को चाहे सर्दियों में ग्रो कर दो चाहे गर्मियों में ग्रो कर दो, वो ग्रो होते रहते हैं, तो उनका कोई ड्यूरेशन फिक्स नहीं होता, उनको बोलते हैं डे न्यूट्रल प्लांट्स। डे का कोई फर्क ही नहीं है, सनलाइट फोटो पीरियड का उनको फर्क ही नहीं पड़ता है। तो ये फोटो पीरियड बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो एक स्टिमुली होती है। फोटो पीरियड क्या है? एक स्टिमुली है। क्या है? स्टिमुली है। किसके लिए? प्लांट्स के लिए। प्लांट्स इसको क्या करते हैं? सेंस करते हैं और क्या करते हैं? रिस्पॉन्ड करते हैं। कैसे? सीजन वाइज, सीजनली रिस्पॉन्स करते हैं। तो ठीक है बच्चों, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जो बहुत ही शानदार है कि डाइवर्सिटी। डाइवर्सिटी का मतलब होता है वेरिएशन इन द फॉर्म। किसी भी फॉर्म में जितना भी वेरिएशन होगा उसको हम डाइवर्सिटी कहेंगे। जैसे मैं मार्केटर हूं, मैं बिजनेस करता हूं, मैंने कहा कि देखो बच्चों भाई मेरे पास बड़ी सारी वेरिएशन या बड़ी सारी डाइवर्सिटी ऑफ द ड्रेसेस है, कपड़ों की बहुत डाइवर्सिटी है मेरे पास, और मैं उस बिजनेस को बढ़ाना चाहता हूं, तो मैं लोगों को बताना चाहता हूं कि डाइवर्सिटी है। नेचर भी ऐसा ही बिजनेसमैन है, वो अपने चारों तरफ के लिविंग ऑर्गेनिज्म में कमाल की डाइवर्सिटी रखता है बच्चों, और वो कमाल की डाइवर्सिटी जो होती है उसके पूरी दुनिया में फैली हुई है। आप ये समझ लो, अगर मैं यहाँ पे अर्थ की बात करूं तो Canada, Japan, France, Mexico, Madagascar, ऐसी बहुत सारी जगह हैं जहां पे एक अलग टाइप की बायोडाइवर्सिटी डेवलप हो चुकी है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वहां पे। अगर आप वहां पे देखना हो, आपने देखा होगा लोग टूर एंड ट्रेवल्स के लिए जाते हैं दूसरी जगहों पे जहां पे बहुत सारा नेचर डेवलप हो चुका होता है। ये डाइवर्सिटी का एक हॉटस्पॉट है जहां पे बड़े सारे प्लांट्स और एनिमल्स दिखते हैं। हम लोग खुश हो जाते हैं यार, नेचर में पहुंच के खुश हो जाते हैं। तो आप भी इस टॉपिक में एकदम एंटर करते ही खुश हो जाओ और आगे बढ़ते हैं। देखो क्या कमाल की बात होने वाली है। सबसे पहली तो बात है कि biodiversity is life is our life, biodiversity is life is our life. मतलब भैया बायोडाइवर्सिटी एक लाइफ है और ये हमारी लाइफ है, है ना। तो आप देखो ये इंसान क्या कर रहा है, इसमें कोई चिंपैंजी, कोई चिड़िया, कोई कुछ भी, कोई व्हेल, कोई शार्क, बहुत सारे एनिमल्स को इसने कलेक्ट कर रखा है, प्लांट्स वगैरह को कलेक्ट कर रखा है, और ये पूरी दुनिया को रिप्रेजेंट कर रहा है, अर्थ को। जैसे आप भी देखो एस्ट्रोनॉट्स जो होते हैं पूरी दुनिया को जब ऊपर से देखते हैं तो उन्हें बड़ी विचित्र, बड़ी अजीब दिखती है वो दुनिया, है ना। तो यही पूरी दुनिया को अगर आप एक टाइम पे देख पाओ, जो कि बहुत मुश्किल है लेकिन समझना काफी आसान है, जैसे number and types of organisms पूरी दुनिया पे जितने प्रेजेंट हैं उसको हम बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। तो biodiversity is number and types of organisms on the earth. ठीक है, ये तो सिंपल लाइन है भाई। आगे देखो नंबर ऑफ बायोडाइवर्सिटी, देखो ये जो 1.7 से लेकर 1.8 मिलियन स्पीसीज हैं, ये स्पीसीज है, मतलब कि ये सारी की सारी जो स्पीसीज हैं, स्पीसीज हैं किसकी हैं? ऑर्गेनिजम्स की स्पीसीज हैं। और इन सारी की सारी स्पीसीज को क्या किया जा चुका है? इन स्पीसीज को क्या किया जा चुका है? डिस्कवर किया जा चुका है। तो इतनी जो है ये डिस्कवर्ड है, इनको डिस्कवर किया जा चुका है, ये स्पीसीज डिस्कवर्ड होती हैं, इनको नेम दिया जा चुका है, इनको डिस्क्राइब किया जा चुका है, बुक्स में लिखा जा चुका है। आप जितनी भी क्लासेस में सबसिक्वेंट पढ़ते चले जाओगे ये सब आपको मिलता चला जाएगा।
आगे बात करते हैं कि जो पूरी की पूरी दुनिया है उसमें सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स को हम नेम देना चाहते हैं, नॉमेनक्लेचर उसका नाम देना चाहते हैं, बट नाम देना इतना आसान नहीं है। उनका नाम हम कब दे सकते हैं? जैसे कि हम जानते हैं कि हमारे चारों तरफ के लिविंग ऑर्गेनिज्म को लोकल नेम से जानते हैं। जैसे घोड़े को आप घोड़ा कहते हो, लेकिन कुछ जगहों पे इसे हॉर्स कहा जाता है या फिर किस जगहों पे इक्वस कहा जाता है। ऐसे बहुत सारे केसेस हैं भैया। तो लोकल नेम देने के लिए जिसे हम वर्नेकुलर नेम्स देते हैं, ये तो हम तो लोकल में किसी चीज़ का नाम ले लेते हैं। जैसे अगर महाराष्ट्र रीजन में मैं बोलूं कि एक ऑर्गेनिज्म है जिसका नाम है झुरल, आप कहोगे सर झुरल के पीछे बहुत पड़े हैं। यार झुरल मैंने पहली बार सुना था, मेरे को दस दिन तो याद नहीं हुआ था नाम क्या है इसका, झुरल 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 ऐसे कर रहे थे। बात को समझो कि महाराष्ट्र रीजन में मराठी लैंग्वेज चलती, मराठी लैंग्वेज में वो लोग बहुत ज़्यादा बात करते हैं और हर एक चीज़ को कॉमन नेम से कॉल करते हैं। तो झुरल का मतलब होता है, बताओ क्या होता है? अब आपके सामने प्रॉब्लम आ जाएगी क्योंकि एक लोकल नेम है, वर्नेकुलर नेम है। तो देखो यहाँ पे हमने ये देखा कि नॉमेनक्लेचर का मतलब होता है किसी भी चीज़ को प्रॉपरली नेम देना, लेकिन ये नेम हम तब दे पाएंगे जब हम उसे ठीक से समझेंगे। हमारे चारों तरफ की जितनी भी बायोडाइवर्सिटी, अभी थोड़ी देर पहले जो हम ये बात कर रहे थे पूरी की पूरी बायोडाइवर्सिटी है ना, ये पूरी की पूरी बायोडाइवर्सिटी को लोकल नेम से लोग जानते हैं। जैसे महाराष्ट्र रीजन में एक झुरल नाम का एनिमल होता है। अब आपको कहिए झुरल नाम का कौन सा एनिमल है, लेकिन ये झुरल नाम का एनिमल लोकल लैंग्वेज में है, इसलिए साइंटिस्ट को बड़ी प्रॉब्लम आ रही थी। किसी भी एनिमल का नाम कोई भी लोकल तरीके से बोल दे तो फिर उसको पूरे दुनिया में साइंटिस्ट नहीं पहचान पाएंगे। पूरी दुनिया में एक ही नाम होना चाहिए उस ऑर्गेनिज्म का, ये बहुत हेल्प करेगा स्टडी में, है ना। तो स्टडी को हेल्प करने के लिए एक ही नाम देने के लिए जो भी नॉमेनक्लेचर था उस पर काम हुआ। और जो ये वर्नेकुलर नोम्स होते हैं या लोकल नेम्स होते हैं ये चेंज होते रहते हैं। तो महाराष्ट्र रीजन में मैंने बताया कि झुरल, झुरल का मतलब एक्चुअली में होता है कॉकरोच। तो आप इसे हिंदी में कॉकरोच कहते हो या इंग्लिश में भी कॉकरोच ही कहते हो। तो ये ध्यान रखने की बात है, जो कॉकरोच होता है ये अब हमें समझ में आ गया कि झुरल कॉकरोच को कहते हैं। तो इस तरीके से ये प्रॉब्लम है कि आप गुजरात में जाओगे तो इसे कुछ और नाम से कहते होंगे। ऐसे ही आप जगह जगह पे कलकत्ता, बंगाल, ऐसे बहुत सारे रीजन्स में इनके नाम अलग अलग हैं। फिर किसी कंट्री में लेके चले जाओ, अफ्रीका में से कुछ और कहते होंगे, तो बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है साइंटिस्ट को। इसलिए उन्होंने क्या किया कि उन्होंने कहा कि भैया साइंटिफिक नेम्स देने की जरूरत होती है। तो साइंटिफिक नेम्स जो होते हैं वो साइंटिस्ट लैंग्वेज, जैसे कि ग्रीक एंड लैटिन लैंग्वेज होती है, साइंटिफिक नेम्स में ग्रीक एंड लैटिन लैंग्वेज होती है। तो हमने क्या किया है यहाँ पे, हमारी जो बायोलॉजी है उसमें नेम देने के लिए हमने लैटिन लैंग्वेज को यूज किया है। तो यहाँ पे साइंटिफिक नेम देने के लिए लैटिन लैंग्वेज यूज किया गया, जिसे आप बायोलॉजिकल नेम भी कह सकते हो, बायोलॉजी में बॉटनिकल नेम दे सकते हो। अगर किसी प्लांट का नाम देना है तो बॉटनिकल नेम होगा वो, और किसी एनिमल का नाम देना है तो जूलॉजिकल नेम होगा। हालांकि हम इसके लिए बहुत डिटेल में पढ़ने वाले हैं, तो आओ चलते हैं इस नॉमेनक्लेचर के प्रोसेस को डिटेल करते हैं। जैसे आपके सामने ये पता चल रहा होगा कि टेक्सोनॉमी, तो भैया टेक्सोनॉमी के अंदर ही नॉमेनक्लेचर का प्रोसेस आता है, है ना, टेक्सोनॉमी के अंदर ही नॉमेनक्लेचर का प्रोसेस आता है। तो अब हम ये समझेंगे कि टेक्सोनॉमी कैसे समझेंगे। तो टेक्सोनॉमी के ब्रैकेट में सिस्टमैटिक्स लिखा हुआ है।
मैं आपको बताऊं टेक्सोनॉमी और सिस्टमेटिक्स में बहुत थोड़ा डिफरेंस है। जैसे टेक्सोनॉमी का मतलब होता है branch of categorising of living organisms into their respective groups. किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को उनके रिस्पेक्टिव ग्रुप्स में अगर क्लासीफाई कर देते हो ना तो उस प्रोसेस को हम टेक्सोनॉमी कहते हैं। लेकिन टेक्सोनॉमी हैव स्टेप्स, टेक्सोनॉमी में कुछ स्टेप्स होते हैं और वो स्टेप्स बेहद इंपॉर्टेंट होते हैं। सिस्टमेटिक्स में भी स्टेप्स होते हैं, लेकिन उन स्टेप्स में कुछ चीज ऐड की जाती है, है ना, एडेड। तो इसमें कुछ एडेड चीजें भी होती हैं सिस्टमेटिक्स में। तो आप ये कह सकते हो कि taxonomy plus anything becomes systematic, वो हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो सिस्टमेटिक या टेक्सोनॉमी को अगर बात करें कि एक आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन और नॉमेनक्लेचर की एक साइंस है। हालांकि इसमें कैरेक्टराइजेशन भी एक स्टेप शामिल है टेक्सोनॉमी में, जो हम अभी समझने वाले हैं। तो ये कह सकते हो किसी भी ऑर्गेनिज्म को ठीक से पहचान करना, उसको पता करना आइडेंटिफिकेशन कहलाता है। किसी भी ऑर्गेनिज्म को उसको कैटेगरी में क्लासिफाई करना क्लासिफिकेशन कहलाता है। किसी भी ऑर्गेनिज्म को उसको प्रॉपर नेम देना, बायोलॉजिकल या बॉटनिकल नेम देना, वो नॉमेनक्लेचर कहलाता है। अब हम आगे देखते हैं कि यहां पे सिस्टमैटिक जो वर्ड है वो सिस्टेमा नाम के एक लैटिन वर्ड से ओरिजिन हुआ है, जिसका मतलब होता है ऑर्गेनाइज्ड। इसका मतलब होता है ऑर्गेनाइज्ड। किसी भी चीज को ठीक से अगर आप ऑर्गेनाइज्ड कर देते हो तो उसको सिस्टमैटिक्स कहते हैं। आपको दस हजार बुक्स हैं, कुछ फिजिक्स की है, कुछ केमिस्ट्री, कुछ बायोलॉजी की, और आप एक लाइब्रेरियन हो तो आप क्या करोगे, उनको कैटेगराइज करोगे। कुछ एंट्रेंस एग्जाम के लिए, कुछ बोर्ड एग्जाम के लिए, फिर आप उन्हें कैटेगराइज करोगे। तो इस तरीके से किसी भी चीज को सिस्टम में रखना, जैसे आपने देखा एक किचन में इसने, ये वैद्य है ना, इस वैद्य ने अपनी किचन या अपने मेडिसिनल प्लांट्स को बहुत ऑर्डर में रखा हुआ है। अब आप एक बात बताओ, इसका ये जो रेड कलर वाला डिब्बा है ना, अगर उठा के ऊपर रख दो ना तो ये अगली टाइम पे गुस्सा कर जाएगा, अरे मैंने ठीक से रखा था यार, तुमने बिगाड़ दिया सारा का सारा। तो ये कह सकते हो कि ऑर्गेनाइजेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है किसी भी काम को परफेक्ट तरीके से करने के लिए। और बायोलॉजी को एक साइंस की तरह जब भी आप पढ़ते हो तो उसको परफेक्ट ऑर्डर में ही पढ़ना होता है। भले ही हम परफेक्ट नहीं है, लेकिन हम जिस साइंस को पढ़ते हैं वो बड़ी काफी परफेक्ट होती है, तभी वो वैलिड होती है। तो उसको परफेक्ट लाने के लिए सिस्टमेटिक्स एक ब्रांच थी जिसने चीजों को ऑर्गेनाइज किया, अरेंजमेंट उसका प्रॉपर किया और इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स के साथ उनको ऑर्गेनाइज किया। यार लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करने के लिए आप इवोल्यूशन को क्यों इसमें डाल रहे हो, जरूरी क्या है बताओ। तो इवोल्यूशन को इसमें ऐड करने का प्रोसेस ही इसलिए है कि ऑर्गेनिज्म जो है वो एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में बनते चले जाते हैं और इस प्रोसेस को हम इवोल्यूशन कहते हैं। और अगर इन्हीं ऑर्डर में इन्हें ऑर्गेनाइज कर दिया जाए तो सबसे पहले हम बहुत बेसिक टाइप के ऑर्गेनिज्म की बात करेंगे, उसके बाद में थोड़ा और अच्छे ऑर्गेनाइज बॉडी की बात करेंगे, तो एक सीक्वेंस बन जाएगा, समझने में आसानी होगी, बायोकेमिकल भी प्रूफ उसका ट्रेस होता चला जाएगा। इसलिए साइंटिस्ट ने कहा भाई जैसे जैसे इस दुनिया पे ऑर्गेनिजम्स आए हैं वैसे ही ऑर्गेनाइज करना है। जैसे आप एक बात बताओ, आपने एक शादी पार्टी अरेंज की और आपने क्या किया कि लाइन में सबको एक साथ लगा दिया। आपने क्या किया, थोड़ी सी बुद्धि लगाई, यार ऐसा नहीं चलता, सीनियर सिटीजन्स को एक अलग लाइन में लगा दो और यंग लोगों को अलग लगा दो और बच्चों को एक अलग लाइन लगा दो। तो आपने ये बड़ा अच्छा काम किया। इससे क्या हो जाता है ना कि रिलेशनशिप वहां पे स्टेब्लिश हो जाती है। तो उसी तरीके से जो ऑर्गेनिज्म सबसे पहले आए वो हम सबके दादा परदादा की तरह पुराने हैं ना, तो उनको एक अलग कैटेगरी में रखा गया और वो इवोल्यूशन के हिसाब से उनको फिर ऑर्गेनाइज किया गया। इसलिए सिस्टमेटिक्स एक ऐसी ब्रांच है जो टेक्सोनॉमी के सारे स्टेप्स को फॉलो करती है। जैसे उसमें क्या करना, टेक्सोनॉमी में क्या-क्या चीजें होती हैं, तो टेक्सोनॉमी में सारी चीजें होती हैं, जैसे कि एक आइडेंटिफिकेशन होता है, एक जो होता है उसका क्लासिफिकेशन होता है, है ना, फिर उसका जो होता है करेक्टराइजेशन, सबसे पहले करेक्टराइजेशन होता है, किसी चीज का करेक्टर आप पता करते हो, करेक्टराइजेशन होता है टेक्सोनॉमी में, फिर उसका आइडेंटिफिकेशन होता है, फिर उसका क्लासिफिकेशन होता है, है ना, क्लासिफिकेशन, फिर उसका नाम देते हैं, फिर उसका नॉमेनक्लेचर होता है। तो जब इस तरीके से आप टेक्सोनॉमी में ऑर्डर करते हो तो उसको हम टेक्सोनॉमी कहते हैं। लेकिन अगर इसके साथ आप एक जैसे कहते हैं चार चांद लगाने वाली बात, तो इसमें कुछ इवोल्यूशनरी कैरेक्टर को जब आप ऐड कर देते हो, इवोल्यूशनरी हम किससे ज्यादा रिलेट करते हैं, ये इवोल्यूशन पे डिपेंड करेगा। इसीलिए इवोल्यूशनरी कैरेक्टर जो होते हैं हमें काफी रिलेटिव ऑर्गेनिज्म को हमारे साथ कैटेगराइज कर देते हैं, है ना। तो जो हम हैं इवोल्यूशनरी व्हेल से काफी रिलेट करते हैं, व्हेल से और एलिफेंट से हम ज्यादा रिलेट करते हैं। तो ये बात समझ में आती है कि व्हेल या एलिफेंट हमारे काफी नियरेस्ट हैं। ये डिपेंड करेगा क्योंकि वो मैमल्स हैं, और अगर हम बात करें बर्ड्स की तो बर्ड्स हमसे काफी अलग हैं, डिफरेंट हैं, हालांकि एक ही जनरेशन वो हमसे पीछे हैं, है ना, और हम जो है ज़्यादा इवॉल्व हो चुके हैं या हम एक अलग ट्राइब में इवॉल्व हुए हैं, अलग तरीके से इवॉल्व हुए हैं। तो ये बात समझ में आती है कि सिस्टमेटिक इवोल्यूशन को काफ़ी कंसीडर करता है, जिसकी वजह से करेक्ट ऑर्गेनाइजेशन बनता है, करेक्ट तरीके से किसी भी चीज़ को क्लासीफाई किया जाता है। फिर देखो यहाँ पे एक जो लिनियस नाम का साइंटिस्ट था, बड़ा ही ये मेधावी था भैया, बहुत पढ़ाई लिखाई करता था, और इसने एक सिस्टेमा नेचर नाम की बुक लिखी हुई थी, और जो सिस्टेमा नेचर नाम की बुक लिखी हुई थी और उस बुक को लिनियस ने लिखा हुआ था, ये इसका एक्सप्लेनेशन है यहाँ पे थोड़ा सा, यही था जो फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहते हैं इसको, तो यही है जो फादर ऑफ टेक्सोनॉमी, इसको फादर ऑफ टेक्सोनॉमी भी कहते हैं, किसको, कैरोलस लिनियस को। तो ये ध्यान रखना, कैरोलस लिनियस जो है यहाँ पे, कैरोलस लिनियस जो है ये फादर ऑफ टेक्सोनॉमी कहलाता है, ये बात ध्यान में रखना। बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ टेक्सोनॉमी, जैसे मैंने बताया, किसी भी ऑर्गेनिज्म को ठीक से करेक्टराइज किया जाता है, उसके करेक्टर्स को स्टडी किया जाता है और फिर उसकी पहचान हो जाती है। जब उसकी पहचान हो जाती है तो उसको करेक्टली क्लासीफाई किया जाता है, जब करेक्टली क्लासीफाई किया जाता है तो उसका नाम दे दिया जाता है, और इस तरीके से वो पूरी तरीके से टेक्सोनॉमी के सारे स्टेप्स पूरे हो जाते हैं, और ये अपने आप में कहलाता है बेसिक प्रोसेसेस ऑफ टेक्सोनॉमी। तो टेक्सोनॉमी के चार स्टेप्स होते हैं, टेक्सोनॉमी में फोर स्टेप्स होते हैं भैया, और ये जो फोर स्टेप्स है, number one characterization, number two identification, number three classification, number चार नॉमेनक्लेचर।
तो फाइनली ये चार तरीके के स्टेप्स हो जाते हैं। आगे बढ़ते हैं हम और बात करते हैं कि basic processes of taxonomy, taxonomy के कौन-कौन से बेसिक प्रोसेसेस होते हैं। जैसे मैंने सबसे पहले बात की कैरेक्टराइजेशन, तो मैंने जैसे अभी कहा था किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्या करना, पहचानना है, समझना है, उसकी इंटरनल स्ट्रक्चर को समझना है, उसके स्ट्रक्चर ऑफ सेल्स को समझना है, उसके बाहरी कैरेक्टर को समझना है, उसके इवोल्यूशन या डेवलपमेंट के प्रोसेस को समझना है, उसके इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन को, एटसेट्रा। तो कैरेक्टर्स को पहचानना, एक ऑर्गेनिज्म के क्या-क्या कैरेक्टर्स हो सकते हैं, उन सारे कैरेक्टर्स को अगर आप नोट आउट या रिकॉर्ड करते हो तो उस प्रोसेस को कैरेक्टराइजेशन कहते हैं। और ये टेक्सोनॉमी का पहला स्टेप है। तो टेक्सोनॉमी का पहला स्टेप कैरेक्टराइजेशन। देन हम बात करते हैं कैरेक्टराइजेशन के बाद आइडेंटिफिकेशन। जब आप कैरेक्टर सही से पहचान लेते हो किसी भी ऑर्गेनिज्म का, तो उसकी एक बिल्कुल करेक्ट उसकी पहचान हो जाती है, उस ऑर्गेनिज्म को कहाँ रखना है, किस कैटेगरी का ऑर्गेनिज्म है, क्या रोल है उसका, ये सब पहचान हो जाती है उस ऑर्गेनिज्म की, तो उसको आइडेंटिफिकेशन कहते हैं। फिर उसका आप क्या कर देते हो, चाहे एनिमल किंगडम में, चाहे फंजाई किंगडम में, चाहे प्रोटिस्टा किंगडम में, चाहे प्लांटी किंगडम में, चाहे प्रोकैरियोट में, आप उसे क्या कर देते हो, क्लासीफाई कर देते हो, उसे ग्रुप कर देते हो। इस प्रोसेस को क्लासिफिकेशन कहते हैं। और ये तीसरा स्टेप ऑफ टेक्सोनॉमी है। फिर आ जाते हैं हम चौथे स्टेप में। चौथा स्टेप है नॉमेनक्लेचर। क्योंकि आपको पता है कि नॉमेनक्लेचर देने के लिए यहाँ पे एक जीनस का नेम और एक स्पीसीज का नेम, तो ये जीनस का नेम है बच्चों और ये स्पीसीज का नेम है। तो जीनस के नेम को हम बोलते हैं जेनेरा या जेनेरिक, जेनेरिक एपिथेट, तो इसको बोलते हैं जेनेरिक एपिथेट। और जो स्पीसीज होती है उसको स्पेसिफिक, स्पेसिफिक एपिथेट भी कहते हैं। तो कोई भी जो नॉमेनक्लेचर है और साइंटिफिक नॉमेनक्लेचर है, बॉटनिकल नॉमेनक्लेचर है, तो उस नॉमेनक्लेचर में एक जीनस नेम जिसको जेनेरिक एपिथेट कहते हैं और स्पीसीज नेम जिसको स्पेसिफिक एपिथेट कहते हैं मस्ट होता है। जैसे यहां पे आपने देखा कि मैंगो कहने लग रहा है भाई कि I am Mangifera indica, मतलब वो अपना नेम मैंगीफेरा इंडिका बताता है। जैसे ये जो मधुमक्खी है ना, ये शहद बनाती है और इसका नाम है एपिस इंडिका, और ये इंडिया की ब्रीड है, इंडिया, इंडियन ब्रीड है ये, मतलब इंडिया की जो मधुमक्खी होती है एपिस इंडिका होती है। तो इसने सबसे पहले अपना जीनस का नाम बताया, फिर स्पीसीज का नाम बताया। इस बात से तय होता है कि नॉमेनक्लेचर जो होता है अपने आप में किसी भी ऑर्गेनिज्म को साइंटिफिक, बॉटनिकल या जूलॉजिकल नेम्स प्रोवाइड करने का प्रोसेस है। तो ये है भैया बॉटनिकल नेम और ये है दोनों जूलॉजिकल नेम, क्योंकि ये एक एनिमल का नेम है और एक प्लांट का नेम है। याद रहेगा, मैंगो के फल का नाम मैंगीफेरा इंडिका नहीं होता, मैंगो के प्लांट का ही नाम मैंगीफेरा इंडिका होता है।
अब देखो जो यहाँ पे कैरोलस लिनियस का देखो ये फिगर फिर से यहाँ पे आ गया। ये क्या कहना चाहता है कि system of naming with the components is called binomial nomenclature. The system of naming with two components, जब भी किसी ऑर्गेनिज्म को दो कंपोनेंट के साथ आप नेम देना चाहते हो उसको बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कहते हैं। और ये लिनियस ने प्रपोज किया था। ये कॉन्सेप्ट बाइनोमियल नोमेनक्लेचर का किसने? लिनियस ने प्रपोज किया था। जैसे कि मैंगीफेरा इंडिका, पैंथेरा टाइग्रिस, ये टाइगर है तो पैंथेरा टाइग्रिस में टाइगर का नाम आता है और मैंगीफेरा इंडिका में मैंगो का नाम आता है। तो ये ध्यान रखना। अब वैसे तो आप सारे ही ऑर्गेनिज्म का नाम बता पाओगे, जैसे कि मैंने कहा था जब भी बॉटनिकल नोमेनक्लेचर आप करते हो तो आईसीबीएन, आईसीबीएन का मतलब होता है international code for botanical nomenclature. ऐसे ही आईसीजेडएन, तो क्या बोलेंगे? International code for zoological nomenclature. तो ये कोड्स ऐसे हैं, इनको रूल्स के अंदर रखा गया। कोड्स मतलब रूल्स। तो जैसे आप बात बताओ किसी भी प्लांट के क्लासिफिकेशन में क्या रूल्स अप्लाई होने हैं तब उसका नेम देना है, ये आईसीबीएन डिसाइड करेगा। तो आईसीबीएन एक बॉडी है, कोड बनाने की बॉडी है जो रूल्स बनाने का काम करती है। फिर आप देखते हो कि इसमें लैटिन लैंग्वेज यूज होती है और जब भी इनको प्रिंट किया जाता है, है ना, Latinise and written in italic, जब भी इनको प्रिंट किया जाता है, कंप्यूटर में प्रिंट किया जाता है तो इटैलिक फॉन्ट यूज होता है। तो लिख लेना फॉन्ट इन कंप्यूटर। जब भी कंप्यूटर में, जब भी बुक को पब्लिश किया जाएगा तो उसे कंप्यूटर में रखेंगे ना, तो उसमें क्या किया जाएगा? फॉन्ट इन कंप्यूटर। इटैलिक एक फॉन्ट होता है कंप्यूटर में। तो आपने देखा होगा कई बार कंप्यूटर में कुछ चीजें तिरछी हो जाती हैं, लेटर तिरछे हो जाते हैं, वो लेटर तिरछे होते ही हैं क्योंकि उसको इटैलिक फॉन्ट कहते हैं। तो जब भी किसी साइंटिफिक नेम को कंप्यूटर में या पब्लिश करना है, किसी बुक में प्रिंट करना है, तो फॉन्ट इटैलिक होगा, ये ध्यान रखने की बात है। लेकिन जब आप हैंड रिटन करते हो, जब आप हाथ से लिखते हो, तो उसे इटैलिक लिखने की जरूरत नहीं है, आप उसे इटैलिक मत लिखो, उसे बस अंडरलाइन कर दो सेपरेटली। जैसे मैं यहाँ पे अगर लिखता हूँ M A N G I Mangifera indica, तो मैं इसे सेपरेटली अंडरलाइन कर दूंगा इस तरीके से। और जब मैं सेपरेटली अंडरलाइन कर दूंगा तो ये बिल्कुल रूल को फॉलो करने का प्रोसेस है। क्या देखो, जीनस का नेम कैपिटल लेटर से स्टार्ट किया मैंने, स्पीसीज का नेम स्मॉल लेटर से स्टार्ट किया, दोनों को सेपरेटली अंडरलाइन कर दिया। और यहां पर मैं साइंटिस्ट का नाम लिख देता हूं L I double N N, है ना, ऐसा। इसको मैंने अंडरलाइन नहीं किया और इसको कैपिटल लेटर से स्टार्ट किया और चार लेटर्स ही लिखे। तो ऑथर का नेम जो होता है सिर्फ चार लेटर्स का होता है यहाँ पे, L Linnaeus, L I double N. तो इसको हम चार लेटर्स एब्रीविएटेड फॉर्म में लिखते हैं।
The first word is genus name, जिसको हम जेनेरिक नेम कहते हैं, और दूसरे को स्पेसिफिक एपिथेट कहते हैं। ये बात मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोली भी थी। फिर इसमें ऑथर का नेम जो होता है वो चार letters abbreviated form at the end of biological name, लेकिन इसको हम चार लेटर्स ही एब्रीविएट करते हैं, ये ध्यान रखने की बात है। जैसे यहाँ पे लिखा है होमो सेपियंस लिन, मतलब कैरोलस लिनियस ने होमो सेपियंस को पहली बार डिस्क्राइब किया था, या मैंगीफेरा इंडिका या मैंगो को भी उसने सबसे पहले एक्सप्लेन किया था, उसका नाम दिया था कैरोलस लिनियस ने। इसलिए इन दोनों जगहों पे आपको लिनियस का नाम एब्रीविएटेड दिखेगा। और आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, क्योंकि हमने जो डिस्क्राइब किया है वो कुछ इस तरीके से आप एक बार क्विक रिवीजन में ले लो इस चीज़ को। जैसे सबसे पहले हमने बात बॉटनी के सिलेबस की बात की थी, NEET2024, इसके बारे में बात की थी कि इसकी स्ट्रेटजी क्या है, कैसे काम करना है। फिर हमने उसके सिलेबस को अपडेट किया था और इसमें से हमने ध्यान रखा था कि हमारे बॉटनी के सिलेबस में चेंज वाले टॉपिक्स इनको डिस्कस किया था, आप पिछले वीडियो में जाके देख सकते हो। और फिर हमने the living world को कंटेंट डिस्कस किया था, जिसमें हमने ये पार्ट किया कि टैक्सोनॉमिकल, तो यहाँ से समझने की ज़रूरत है आपको भाई, the living world वाले चैप्टर में ये चार टॉपिक्स तो होंगे जिसको हम डिस्कस करते हैं, लेकिन लास्ट के टॉपिक को डिस्कस नहीं करते हैं। व्हाट इज बायोलॉजी, ये हमने डिस्कस किया था, बायोलॉजी क्या होती है, तो बायोलॉजी, उसके बाद में what this chapter fits in biology, biology में कहाँ फिट होता है। हेलो स्टूडेंट्स, आज के लिए बस इतना ही, और फिर अब हम नेक्स्ट टॉपिक जो है आगे डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।